So, Hello Everyone, Let's Start the Analysis Video And this video के अंदर मैं आपको यहाँ पे Sport and Resistance Level बताने वालूँ Nifty Bank Nifty के Analysis हम लोग यहाँ पे करने वाले One Day का चार्ट अगर आप लोग Bank Nifty का यहाँ पे देखोगे Market के अंदर तो अच्छी Bullies Candle Market ने आज बनाई थी लेकिन जाते जाते Market ने Close कहाँ पे किये लगबग Market के Middle के अंदर ठीक है, यहाँ पे Market ने इतना यह High लगाया यहाँ पे Market ने Low बनाया और उसके बीच में आके Market ने यहाँ पे Closing दिखाईए मतलब क्या बनता है, इस चीज का Sense क्या बनता है वो आप लोग समझो Market ने अगर जहाँ पे Close किया जहाँ पे Open होई Market और वहीं पे Market ने क्या कर दिया, Close कर दिया तो यहाँ की Market के अंदर कौन है Buyer and seller दोनों पर जेंट है अब बात करते हैं 15 मिनिट पे मैं 15 मिनिट का टाइम फ्रेम भी आप लोगों को यहाँ पे लगा देता हूँ जिसके हिसाब से हम लोग daily analysis करते हैं यह 15 मिनिट का टाइम फ्रेम आप लोग देखोगे Market के अंदर की Market ने अच्छी गिरावट आज के दिन दिखाई थी और गिरावट दिखाने का रेजन क्या था आपको पता होगा ठीक है जो ही डेनबर्ग वाले न्यूज सेल रही थी Market के अंदर जो सेबी की चेर परसन की उपर जो आरोप लगाए गई थी जो अडानी की जो न्यूज सेल रही थी उन से भी न्यूज के कारण Market ने क्या किया अच्छा यहाँ पर फॉल दिखाया और जैसे ही फॉल करने के बाद लोगों ने क्या कर गया होगा यहाँ पर सेलिंग का माहौल देखा होगा और यहाँ पर देखो कितनी अच्छे से Market के अंदर SL Hunting यहाँ पर वर्क हुई है आप लोगो यह चीज देखे पतर लगया होगा Market के अंदर कि SL Hunting Market के अंदर वर्क करती है चाहे कितनी भी बड़ी न्यूज के अनो क्योंकि आपको पता है कि जब से Market ओपन हुआ है आपको पता है सेलिंग का माहौल पूरी Market के अंदर है तो सारे लोग को देखो SL Hunting करना होता ही है तो Market ने क्या किया है यहाँ पर एक छोटा सा मोमेंटम किया डाउन साइड का एंड जैसे ही Market ने थोड़ा बहुत Sustainability यहाँ पर दिखाई थोड़ी Market यहाँ पर sustain होती है लोगों को पता सबसे पहले मापको वह समझाने की कोशिश करता हूं अगर आप लोग इस वीडियो के अंदर नय हो इस चैनल के ऊपर नय हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना क्योंकि यहाँ पर आप लोग को डेली एसी ही लाइव ट्रेडिंग वाली के पास 51,250 का ओने वाल है तीन अभी के लिए हमारे पास पचाहाँ possível बात करूं तो 55,424 पहला सपोर जिबन ह इंormal है 50,229 का दूसरा सपोर जिबन है 571,102 का तीसरा सपोर जोन है तीन हमारे पास अभी के लिए support zone अवलेबल है तीन support है तीन resistance जोनों मेरे आपनों को बता दिये अब आपनों को पता है market अगर support के आसपास आने के बाद हम लोगों कोई bully sign देती है तो market के अंदर कोई bully sign हमें support के आसपास मिलेगा कौन से support के आसपास जो हमने यहाँ पर find कर रखे हैं आपको पता होगा market के अंदर SL hunting के coding मैंने आपको सारे support अजिसन यहाँ पर provide करे हैं यही चीज मैं अपने telegram पर डाल देता हूँ तो अगर आप लोगों अभी तक हमारा telegram जोइन नहीं किया तो जोइन कर लेना जिसका लिंक आपको वीडियो को डिस्रिप्शन में मिल जाएगा इंड यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा होगा सपोर्ट इसन के इसाप से अगर resistance के पास हम लोगो क्या दिखती है कोई weakness दिखती है और support के पास कोई strongness हमें दिखती है मार्केट के अंदर हम लोगो को क्या देखने को मिल जाती है positive opening कल के दिन अगर हमें देखने को मिलती है तो मार्केट क्या करती है अगर इस लेवल का breakout करती है पचास हजार साथ सो 74 की लेवल का मार्केट अगर breakout करती है तो हम लोगो यहाँ पर एक बड़ी buying की opportunity देखने को मिल सकती है तो अगर आप लोग अपने risk के हिसाब से यहाँ पर काम करना चाहते हो न तो मार्केट के अंदर पचास हजार साथ सो 74 की लेवल को मैंने mark किये इस चीज़ आपको ध्यान में रखने है यहाँ से market एक अच्छी buying opportunity हम लोगो देखने को मिल सकती है अगर market यहाँ से rejection ले लेती है तो आपको पता है rejection लेने के बाद market के अंदर हम लोगो selling दिख सकती है selling कौन से level तक होने वाली है मैंने आप लोगो बता दिये तो bank nifty के analysis हमारी यहीं पर होती है complete और बात करते हैं अपना निफ्टी की निफ्टी की यहाँ पर हम आप लोगों के सामने बात करता हूं तो निफ्टी के analysis में मैं आप लोगों को बता देता हूं directly पंद्रामेंट के टाइम फ्रेम पे निफ्टी के अंदर आप लोगो दिखेगा चोटे मोटे selling करिए और बहुत बड़ा market ने यहाँ पर बाइंग का momentum किया है यान कि यहाँ पर भी SL hunting work हुई है market के अंदर जाते-जाते market ने selling करिए bullish candle market ने यहाँ पर close किया चाहे red हो चाहे यह green हो market ने hammer candle बनाई है जाते-जाते तो इसका मतलब है market के अंदर अच्छे बायर्स यहाँ पर है अगर कल के दिन हम लोगों को बड़ी opportunity दिखती है कि इसकी positive opening दिखती है तो हम लोगों के लिए बड़ी opportunity मिलेगी अगर market 24,387 के लिए उलका breakout करती है और यहाँ पर resistance हमारे पास है 24,484 का 24,534 का support zone की मैं बात करूँ तो यहाँ पर पहले support zone हमारा 24,336 का है और दूसरा support zone हमारा 24,250 का है तो निफ्टी बैंक निफ्टी की है अनलसी सोने वाले support zone मैं आप लोगों को यहाँ पर बता दिये और अगर आप लोग बड़ी information जाती हो जो news होती है वो daily news जाती हो यानकि instead अगर कोई news मिलती है हमें option trading से related तो टेलिग्राम आप लोग जोईन कर सकती हो वहां मैं सारे चीज़ें आप लोगों को प्रोवाइड कर देता हूं और हम लोग swing trading की जो series की उपर काम करें वो भी मैं आप लोगों को वहां पर update कर देता हूं कि कौन से stocks के यहां पर हम लोगों को result देखने को मिल रहे हैं कौन से stock की result देखने को मिल रहे हैं कौन से stock की earning हमें देखने को मिलेगी आज के दिन कौन से stock को क्या order मिल रहे हैं वो सारे चीज़ मैं अपने टेलिग्राम पर प्रोवाइड कर देता हूं तो आप लोग टेलिग्राम जोईन कर सकते हो देखने के लिए swing trading वाले stock भी पकरने के लिए तो बाकी वीडियो का इसलिए कि जुरूर बताना support station मैंने आपको बता दिये काम कैसी करने हो मैंने आपको बता दिये SL hunting के coding में बात करूँ तो bully side के लिए हमनों को बड़ा momentum ध्यान में दिख रहा है ये चीज़ आपको ध्यान में रखने है बाकी सारे चीज़े मैं telegram पर प्रवाइड कर दूँगा तो मिलते हैं next AC analysis वीडियो के अंदर तब तक के लिए धन्यवाद